हेलो दोस्तों, मैं Ankit Singh आप सभी लोगों का WisdomHubstudy पर स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा सेशन नंबर 47। पहले वे क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं जो मैंने आप लोगों को 46 में दिए थे। तो यहाँ पर प्रश्न है, संहति नामक परियोजना किस राज्य सरकार द्वारा संचालित है? तो यह योजना उड़ीसा सरकार के द्वारा संचालित है। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1986 में इसकी स्थापना की गई थी। रक्षा इलेक्ट्रॉनिक्स अनुसंधान प्रयोगशाला DLRL का मुख्यालय कहाँ स्थित है? हैदराबाद में इसका मुख्यालय स्थित है। सर्वोच्च युद्धकालीन वीरता पुरस्कार कौन सा है? परमवीर चक्र सर्वोच्च युद्धकालीन वीरता पुरस्कार है। सर्वोच्च शांतिकालीन वीरता पुरस्कार कौन सा है? अशोक चक्र सर्वोच्च शांतिकालीन वीरता पुरस्कार है। दोस्तों अब यहाँ पर जो हम चार टॉपिक डिस्कस करेंगे वे टॉपिक है यहाँ पर भारत गौरव योजना, 37वां भारत-इंडोनेशिया कॉरपेट, त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती इंडिया मालदीव श्रीलंका के मध्य है जो, फिर एक्रॉस योजना। इन चार टॉपिक को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पहला टॉपिक है यहाँ पर भारत गौरव योजना। भारतीय रेलवे ने व्यापक पर्यटन संभावनाओं के दोहन के लिए एक नई योजना को लॉन्च किया है और इस योजना का नाम है यहाँ पर भारत गौरव। तो यह योजना क्या है? तो अगर हम इस योजना की बात करें तो योजना के तहत अब ट्रेनों में पर्यटन के लिए तीसरा अनुभाग होगा। अब तक रेलवे के यात्री अनुभाग और माल अनुभाग के तहत यहाँ पर सेवा प्राप्त करते थे। ये नियमित ट्रेनें नहीं हैं जो एक समय सारणी के अनुसार चलेगी, बल्कि IRCTC द्वारा चलाई जा रही रामायण एक्सप्रेस की तर्ज पर यह संचालित की जाएगी। थीम आधारित टूरिस्ट सर्किटों के अनुसार यहाँ पर ट्रेनों के तहत इनकी घोषणा की जाएगी। इन ट्रेनों की थीम आधारित सर्किट में निजी भागीदारों और IRCTC दोनों द्वारा संचालन किया जाएगा। थीम आधारित पर्यटन से रेलवे का आशय गुरु कृपा जैसी उन ट्रेनों से है जिसका संचालन गुरु नानक से संबंधित सभी स्थानों पर किया जाता है, या रामायण थीम वाली ट्रेनों से जहां पर भगवान राम से संबंधित स्थानों के लिए संचालित किया जाता है। सोसाइटी, ट्रस्ट, कंसोर्टिया और यहाँ तक कि राज्य सरकारों ने इन ट्रेनों को लेने के लिए कोई भी आवेदन कर सकता है और इन्हें थीम आधारित विशेष पर्यटन सर्किट पर संचालित किया जा सकता है। सेवा प्रदाता पर्यटकों को रेल यात्रा, होटल, विश्राम स्थल, दर्शनीय स्थल के साथ साथ व्यवस्था, ऐतिहासिक विरासत स्थल आदि स्थलों पर भ्रमण तथा टूर से संबंधित गाइड आदि सभी प्रकार के समावेशी पैकेज को यह प्रदान करने में सक्षम रहेगा। योजना से क्या लाभ होगा? तो ये ट्रेन भारत और दुनिया के लोगों को भारत की समृद्ध संस्कृति, विरासत व भव्य ऐतिहासिक स्थलों के दर्शन कराने के लिए विजन के रूप में कार्य करेगा, जो कि उस विजन को साकार करने में सहायक सिद्ध होगा।
इस योजना से क्या लाभ होगा? तो ये ट्रेन भारत और दुनिया के लोगों को भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत व भव्य ऐतिहासिक स्थलों के दर्शन कराने के विज़न को साकार करने में सहायक होगा। इससे भारत की व्यापक पर्यटन संभावनाओं के दोहन में मदद मिलेगी। अन्य कुछ योजनाएं हैं जो कि भारत सरकार के द्वारा संचालित की जाती है, जिसमें से है स्वदेश दर्शन योजना, प्रसाद योजना, बौद्ध सम्मेलन, देखो अपना देश पहल। ये चार अन्य योजनाएं हैं, इसके बारे में आप जरूर पढ़िएगा। यहाँ पे अगर हम बात करें भारत में पर्यटन सेक्टर को लेकर के, तो भारत में पर्यटन देश की अर्थव्यवस्था के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और यह तेज़ी से बढ़ रहा है। World travel and tourism council के अनुसार सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में यात्रा और पर्यटन क्षेत्र का योगदान 2020 में 121.9 बिलियन अमेरिकन डॉलर था। इसके वर्ष 2028 तक 512 बिलियन अमेरिकन डॉलर तक होने की संभावना है। भारत के सकल घरेलू उत्पाद में उद्योग क्षेत्र व प्रत्यक्ष योगदान वर्ष 2019 और 2028 के बीच लगभग 10.35% की वार्षिक दर से बढ़ने का अनुमान है यहाँ पर। इसके अलावा यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत को समग्र रूप से 140 देशों में से 34वां स्थान प्राप्त हुआ था, जो इस क्षेत्र में सुधार के लिए भारत के प्रयासों को दर्शाता है। तो हम कह सकते हैं कि यह जो योजना है इसके माध्यम से बहुत सारी संभावनाएं बढ़ जाएंगी देश में पर्यटन को लेकर के। दोस्तों यहाँ पर जो अगला टॉपिक है वह यहाँ पर 37वां भारत-इंडोनेशिया कॉरपेट, भारतीय नौसेना और इंडोनेशिया नौसेना के बीच भारत इंडोनेशिया समन्वित गश्ती का 37वां संस्करण आयोजित किया गया है यहाँ पर। तो ये जो आप देखेंगे इंडोनेशिया को, तो इंडोनेशिया एक बहुत सारे आइलैंड से मिलकर के बना हुआ एक देश है, जिसकी राजधानी अगर हम बात करें तो जकार्ता इसकी राजधानी है। और यहाँ पर जो आ जाता है इस पूरे के पूरे गश्ती और कॉरपेट के बारे में, तो इस अभ्यास में दोनों राष्ट्रों की समुद्री गश्ती विमान हिस्सा लेंगे। इन दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच आपसी विश्वास, तालमेल और सहयोग को रेखांकित करता है यह पूरा कार्यक्रम। समुद्री संपर्कों को सुदृढ़ करने के लिए दोनों सेनाएं वर्ष 2002 से वर्ष में दो बार अपनी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री रेखा के साथ कॉरपेट सैन्याभ्यास का संचालन करती है, जो कि नौसेना के द्वारा किया जाता है। इस पूरे संचालन का उद्देश्य क्या है? तो इस अभ्यास का उद्देश्य हिंद महासागर क्षेत्र को वाणिज्यिक नौवहन, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और वैध समुद्री गतिविधियों के संचालन के लिए सुरक्षित करना है। इसको कॉरपेट अभ्यास नौसेना के बीच समन्वय एवं अतिक्रियाशीलता के निर्माण में मदद करता है और मछली पकड़ने की अवैध व अनियंत्रित गतिविधियों को रोकथाम तथा दमन, मादक पदार्थों की तस्करी, समुद्री डकैती को रोकथाम हेतु कुछ सूचनाओं का आदान प्रदान, अवैध प्रवासन तथा समुद्र में खोज एवं बचाव कार्यों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
सागर मिशन के दृष्टिकोण के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। भारत सरकार के Sagar mission security and growth for all in the regions mission के दृष्टिकोण को एक भाग के तौर पर भारतीय नौसेना द्विपक्षीय एवं बहुपक्षीय अभ्यासों, समन्वित गश्ती, संयुक्त ईईजेड निगरानी और मानवीय सहायता तथा आपदा राहत अभियानों के माध्यम से क्षेत्रीय सुरक्षा बढ़ाने की दिशा में हिंद महासागर क्षेत्रों के देशों के आसपास की सक्रियता में जुड़ करके ये उनकी सुरक्षा के प्रति जिम्मेदारी निभाता है। इसका मुख्य उद्देश्य क्षेत्रीय समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा देना है। इंडोनेशिया के साथ भारत कुछ अन्य यहाँ पर सैन्य अभ्यास करता है। समुद्र शक्ति जो कि द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है, गरुड़ शक्ति जो कि यहाँ पर सैन्य अभ्यास है दोनों देशों के मध्य। यहाँ पर जो अगला टॉपिक है वो है यहाँ पर त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती भारत, मालदीव और श्रीलंका के मध्य। भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच द्विवार्षिक त्रिपक्षीय तटरक्षक अभ्यास दोस्ती के पंद्रहवें संस्करण का आयोजन मालदीव में किया गया है। यहाँ पर तो मालदीव की अगर हम बात करें तो यह हिंद महासागर क्षेत्र में आता है और इसकी जो राजधानी है माले है और मालदीव भी कई टापुओं का बना हुआ एक देश है। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें इस पूरे सैन्य अभ्यास को लेकर के, तो अभ्यास दोस्ती को वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत और मालदीव के तटरक्षकों के बीच शुरू किया गया था। श्रीलंका पहली बार वर्ष 2012 में इस अभ्यास में शामिल हुआ था। पिछले 10 वर्षों में आयोजित अभ्यासों ने समुद्री दुर्घटनाओं की स्थिति में सहायता प्रदान करने, समुद्री प्रदूषण को समाप्त करने, तेल रिसाव जैसी स्थितियों के दौरान तटरक्षक की प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित किया है। अभ्यास 2021 के दौरान भारतीय तटरक्षकों ने पोत, वज्र और अपूर्वा को तैनात किया गया था। इस अभ्यास के अगर हम उद्देश्य की बात करें तो भारत, मालदीव, श्रीलंका त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती का उद्देश्य संबंधों को मजबूत करना, आपसी सहयोग व क्षमता बढ़ाना तथा भारत, मालदीव और श्रीलंका के तटरक्षकों के बीच सहयोग स्थापित करना इसका उद्देश्य है। यहाँ पर हाल के सुरक्षा संबंधी विकास की अगर हम बात करें देशों के मध्य में, तो भारत श्रीलंका इस वर्ष अगस्त 2021 में आयोजित एक उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार स्तरीय बैठक में श्रीलंका और मालदीव सुरक्षा सहयोग के चार स्तंभों पर काम करने के लिए सहमत हुए हैं। इन समुद्री सुरक्षा और साइबर सुरक्षा जैसे क्षेत्रों से शामिल है। इससे पहले तीनों देशों के जो खुफिया एजेंसी से सूचनाओं के आदान प्रदान का दायरा बढ़ाने पर भी सहमत हुए थे। भारत और श्रीलंका के बीच जो सैन्य अभ्यास होता है उनमें है अभ्यास मित्र शक्ति जो कि सैन्य अभ्यास है, स्लीवनेक्स जो कि नौसेना अभ्यास है। भारत और मालदीव के मध्य यहाँ पर अभ्यास एक्वेरियन होता है जो कि एक सैन्य अभ्यास है। तो दोस्तों ये हमारा तीसरा टॉपिक था। अब जो हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है यहाँ पर एक्रॉस योजना। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने पाँच वर्षों के लिए 2021 से लेकर के 2026 के लिए, जो कि पंद्रहवें वित्त वर्ग एक चक्र के लिए होगा, के लिए अपनी आठ योजनाओं के साथ साथ atmosphere and climate research modelling observing system and services योजना को जारी करने के लिए मंजूरी दे दी है। यहाँ पर अगर हम यहाँ पर बात करें इस पूरे योजना को लेकर के एक्रॉस योजना के बारे में, तो एक्रॉस योजना पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के वायुमंडलीय विज्ञान कार्यक्रमों से संबंधित है और यह मौसम एवं जलवायु से जुड़ी सेवाओं के विभिन्न पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करती है। इनमें से प्रत्येक पहलू को एक्रॉस की समग्र योजना के तहत आठ उप योजनाओं के रूप में शामिल किया गया है। निम्नलिखित आठ योजनाओं के माध्यम से उपयुक्त कार्यों को पूरा करने के लिए प्रत्येक संस्थान को एक निर्दिष्ट भूमिका की आवश्यकता होगी। यहाँ पर वे जो आठ जो यहाँ पर शामिल किए गए उपयोजनाएं हैं उनकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर है पोलारीमेट्रिक डॉपलर वेदर रडार, पूर्वानुमान प्रणाली का उन्नयन, मौसम एवं जलवायु से जुड़ी सेवाएं, वायुमंडलीय प्रेक्षक नेटवर्क, मौसम एवं जलवायु की संख्यात्मक मॉडलिंग, मानसून मिशन, मानसून संवहन, बादल और जलवायु परिवर्तन, उच्च प्रदर्शन वाली कंप्यूटिंग प्रणाली। ये यहाँ पर आठ योजनाएं हैं। अगर हम बात करें कि इसका कि कार्यान्वयन कैसे किया जाएगा, तो यह योजना पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा भारत मौसम विज्ञान विभाग, राष्ट्रीय मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान केंद्र, भारतीय उष्णदेशीय मौसम विज्ञान संस्थान और भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना केंद्र जैसी इकाइयों के माध्यम से यहाँ पर कार्यान्वित किया जा रहा है। महत्व की अगर हम बात करें कि इन योजनाओं से क्या फ़ायदा होगा, क्या लाभ होगा, तो यह योजना मौसम, जलवायु एवं समुद्र के बारे में बेहतर तरीके के पूर्वानुमान एवं सेवाओं और अन्य जोखिम संबंधी सेवाएं प्रदान करेगी। इसमें चक्रवात, तूफानी लहरों, हीट वेव और तड़ित झंझा से संबंधित चेतावनी शामिल होगी। पूर्वानुमान से जुड़ी सूचनाओं को तैयार करने से लेकर के इनके वितरण तक की पूरी प्रक्रिया में हर स्तर पर काफ़ी संख्या में श्रम शक्ति की ज़रूरत होती है, जिससे कई लोगों के लिए रोजगार के अवसर पैदा होते हैं। यहाँ पर तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक्रॉस के माध्यम से यहाँ पे आठ प्रकार की सेवाएं संचालित की जाएगी। Disaster management, agro meteorological services, aviation services, environmental monitoring services, public weather services, sports and adventures, tourism and pilgrimage, hydrometeorological services, ये सर्विसेज इसके द्वारा संचालित की जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो हमने चार टॉपिक को डिस्कस किया है उससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं। मुझे उम्मीद है कि यदि आप लोगों ने इन सारे टॉपिक्स को ध्यानपूर्वक सुना होगा तो इन सभी प्रश्नों के जवाब आप मेरे कमेंट सेक्शन में अवश्य देंगे। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है भारत इंडोनेशिया कॉरपेट सैन्य अभ्यास नौसेना की जो होती है इसकी शुरुआत किस वर्ष की गई थी? भारत त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती किन देशों के साथ करता है? भारत और मालदीव तट रक्षकों के बीच दोस्ती नौसेना अभ्यास की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? सैन्य अभ्यास दोस्ती में श्रीलंका पहली बार कब शामिल हुआ था? एक्रॉस योजना का पूरा नाम क्या है? एक्रॉस योजना किस मंत्रालय के द्वारा संचालित किया जाता है? दोस्तों ये वीडियो यदि आप लोगों को फ़ायदेमंद साबित होता है तो इसे आप खुद देखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए फिर से मुलाकात होगी। Have a good day. जय हिंद, जय भारत।